जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीतू और स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel army GK in Hindi and army running पर। तो दोस्तों, आज वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि इसमें हम पंद्रह जीके के क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे जो कि आपके army exam के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। चाहे आप जीडी से हो, चाहे आप महिला आर्मी की तैयारी कर रहे हो और टीए की, चाहे आप नर्सिंग असिस्टेंट की तैयारी कर रहे हो, तो सभी के लिए ये वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट होगा। तो आप वीडियो को पूरा देखिए और जितने भी क्वेश्चन हैं, आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं इसका भी आप अंदाज़ा लगाए। तो, तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों, पहला क्वेश्चन है दक्षिण अफ्रीका की राजधानी है। दक्षिण अफ्रीका की राजधानी है, तो ऑप्शन दिए हैं लंदन, मास्को, केप टाउन या फिर न्यूयॉर्क। तो दक्षिण अफ्रीका की राजधानी है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है केप टाउन। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर है। डॉट डॉट दक्षिण अफ्रीका की राजधानी है, तो केप टाउन आपका बिल्कुल सही आंसर है। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर है। तो दोस्तों इसी तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से टाटा ग्रुप के संस्थापक कौन थे? निम्नलिखित में से टाटा ग्रुप के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन ए है J R D Tata, Naoroji Saklatvala, sir Dorabji Tata या फिर जमशेद जी नासरवान जी। तो इसका सही आंसर है जमशेद जी नासरवान जी। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। टाटा ग्रुप के ये संस्थापक थे। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, संयुक्त राज्य अमेरिका के चौवालीसवें राष्ट्रपति कौन थे? संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के चौवालीसवें राष्ट्रपति कौन थे? तो ऑप्शन है Donald Trump, Barack Obama, George Bush या फिर जो बिडेन। तो इसका सही आंसर है बराक ओबामा, जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका के चौवालीसवें राष्ट्रपति थे। बराक ओबामा आपका बिल्कुल सही आंसर है, बराक ओबामा, ऑप्शन बी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है वोट देने की न्यूनतम उम्र क्या है? वोट देने की न्यूनतम उम्र क्या है? इसका ऑप्शन दिया है 18 वर्ष, 21 वर्ष, 20 वर्ष या फिर 24 वर्ष। तो इसका सही आंसर है 18 वर्ष। वोट देने की जो न्यूनतम आयु होती है वो होती है 18 वर्ष। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, भारत में श्वेत क्रांति किस क्षेत्र के साथ जुड़ा हुआ है? भारत में श्वेत क्रांति वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, श्वेत क्रांति किस क्षेत्र के साथ जुड़ा हुआ है? ऑप्शन दिए हैं कृषि, मत्स्य उत्पादन, दूध उत्पादन या फिर दालों का उत्पादन। तो इसका सही आंसर है दूध उत्पादन। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर है। तो दोस्तों जैसा कि श्वेत क्रांति है, श्वेत क्रांति संबंधित है दूध। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी से वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो ऑप्शन है प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, गृह मंत्री या फिर उपराष्ट्रपति। तो इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो है राज्यपाल की नियुक्ति करता है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर है। तो दोस्तों इसी तरह के क्वेश्चन आपके आएंगे, आप इन क्वेश्चनों में से कितना कर पाते हैं दोस्तों, कितना क्वेश्चन आपका सही होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? तो ऑप्शन है 1941, 1944, 1940 या फिर 1942। तो दोस्तों इसी समय भारत छोड़ो आंदोलन के समय महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा दिया। भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? तो इसका सही आंसर है 1942। 1942 आपका बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन डी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सबसे कम समय में, सबसे कम समय में 22,000 अंतर्राष्ट्रीय वन डे तक पहुंचने वाले क्रिकेट खिलाड़ी कौन है? ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे कम समय में 22,000 अंतर्राष्ट्रीय वन पहुंचने वाले क्रिकेट खिलाड़ी कौन है? तो ऑप्शन है Virat Kohli, Steve Smith, Quinton de Kock या फिर क्रिस गेल। इसका सही आंसर है विराट कोहली। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन ए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान में कितने मौलिक अधिकार हैं? भारत के संविधान में कितने मौलिक अधिकार हैं? तो ऑप्शन है 5, 4, 6 या फिर 7।
तो भारत के संविधान में कितने मौलिक अधिकार हैं? इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर है जो लोग भी ऑप्शन सी बता रहे हैं, ऑप्शन सी छः आपका बिल्कुल सही आंसर है। तो छः आपका बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर है। तो मूल संविधान में आपके सात मौलिक अधिकार थे, जिसमें से संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया है। अब है छः अधिकार, छः मौलिक अधिकार हैं। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। अगला है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है भारत का राष्ट्रीय फल क्या है? दोस्तों इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। एक न एक क्वेश्चन आएगा, भारत का राष्ट्रीय फल या राष्ट्रीय पशु, राष्ट्रीय फूल, ये सब आता है क्वेश्चन। तो वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय फल क्या है? भारत का राष्ट्रीय फल क्या है? तो ऑप्शन है आम, केला, पपीता या फिर सेब। आम, केला, पपीता या फिर सेब। इसका सही आंसर है आम। भारत का राष्ट्रीय फल है आम। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है राष्ट्रपति भवन के मशहूर बाग का नाम बताइए। राष्ट्रपति भवन के मशहूर बाग का नाम बताइए। ऑप्शन है नेहरू गार्डन, लाल बाग, लोधी गार्डन या फिर मुगल गार्डन। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति भवन के मशहूर बाग का नाम बताइए। तो इसका सही आंसर है मुगल गार्डन। मुगल गार्डन आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेहरू गार्डन आपका गलत है, लाल बाग भी गलत है, लोधी गार्डन भी बिल्कुल गलत है, मुगल गार्डन आपका सही है। राष्ट्रपति भवन के मशहूर बाग का नाम बताइए, मुगल गार्डन आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है कि कौन सी भारत की राज्य सरकार फुटबॉल के दिग्गज डिएगो माराडोना की जीवन शैली की मूर्ति की स्थापना करेंगे? तो ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन सी भारत की राज्य सरकार को भारत की राज्य सरकार फुटबॉल के दिग्गज डिएगो माराडोना की जीवन शैली की मूर्ति की स्थापना करेंगे? तो ऑप्शन है दिल्ली, केरल, गोवा या फिर असम। तो इसका सही आंसर है गोवा। गोवा आप याद रखिए, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। गोवा की सरकार फुटबॉल के दिग्गज डिएगो माराडोना की जीवन शैली की मूर्ति की स्थापना करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है भारत का लौह पुरुष किसे कहते हैं? तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी से वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत का लौह पुरुष किसे कहते हैं? तो उपनाम से क्वेश्चन पूछा ही जाता है, भारत का लौह पुरुष किसे कहते हैं? तो ऑप्शन है राजीव गांधी, सरदार पटेल, महात्मा गांधी या फिर अमिताभ बच्चन।
तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, इसका सही आंसर है, ये आंसर बिल्कुल आप सभी को आता होगा, भारत का लौह पुरुष सरदार पटेल। तो इसका आंसर आप सभी को बिल्कुल ही आना चाहिए, ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर है। इसके अलावा महात्मा गांधी को बापू के नाम से भी जाना जाता है, बापू नाम से। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है सिनेमा के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान डॉट डॉट है। सिनेमा के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान डॉट डॉट है। तो ऑप्शन है फिल्म फेयर सम्मान, अर्जुन पुरस्कार, मैग्सेसे सम्मान या फिर दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। तो सिनेमा के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान डॉट डॉट है, इसका सही आंसर है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। सिनेमा के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। और अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है खेल में, खेल के क्षेत्र में दिया जाता है अर्जुन पुरस्कार। और दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया जाता है सिनेमा के क्षेत्र में। तो उम्मीद है आपको समझ आया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो आज का लास्ट क्वेश्चन है, वेरी से वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर दोस्तों इन क्वेश्चनों में से आपके कोई भी क्वेश्चन आपको लगता है नहीं आता है और आप तो आप इन क्वेश्चनों को नोट कर लीजिए। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन है, सिख धर्म की स्थापना किसने की? सिख धर्म की स्थापना किसने की? तो ऑप्शन है गुरु अंगद देव, गुरु नानक देव, गुरु तेग बहादुर या फिर गुरु गोविंद सिंह। तो इसका सही आंसर है सिख धर्म की स्थापना की थी गुरु नानक देव ने। गुरु नानक देव आपका बिल्कुल सही आंसर है। ऑप्शन बी, सिख धर्म की स्थापना किसने की? गुरु नानक देव ने। तो ये थे आज के क्वेश्चन दोस्तों। एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं सारे ही क्वेश्चनों को, ताकि आपके समझ, आपके जो क्वेश्चन है वो आपको ज़रूर याद होंगे। एक बार रिकॉल कर लेते हैं क्वेश्चनों को। तो देखिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन क्या था? दक्षिण अफ्रीका की राजधानी केप टाउन आपका आंसर था। अगला क्वेश्चन क्या था? अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से टाटा ग्रुप के संस्थापक कौन थे? इसका आंसर था आपका जमशेदजी नासर वानजी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था? नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राज्य अमेरिका के चौवालीसवें राष्ट्रपति कौन थे? तो बराक ओबामा आपका आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था? अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, वोट देने की न्यूनतम उम्र क्या थी? तो 18 वर्ष आप सभी को पता है, ऑप्शन ए इसका आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में श्वेत क्रांति किस क्षेत्र के साथ जुड़ा हुआ है? तो दूध उत्पादन आपका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। बिल्कुल सिंपल आंसर, ऑप्शन बी आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था? भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? तो 1942 आपका आंसर था।
उन्नीस सौ बयालीस आपका आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सबसे कम समय में बाईस हज़ार अंतर्राष्ट्रीय वन पहुँचने वाले क्रिकेट खिलाड़ी कौन हैं? तो ये है विराट कोहली। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान में कितने मौलिक अधिकार हैं? छः आपका आंसर है और सात मूल संविधान में थे जिसमें से संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया, अब हैं छः। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय फल क्या है? तो ये आम आपका आंसर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति भवन के मशहूर बाग का नाम बताइए। मुगल गार्डन आपका बिल्कुल सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन था, भारत की राज्य सरकार फुटबॉल के दिग्गज डिएगो माराडोना की जीवन शैली की मूर्ति की स्थापना करेंगे। तो ये गोवा की सरकार, ऑप्शन डी, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का लौह पुरुष कहा जाता है सरदार पटेल को, ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, सिनेमा के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिख धर्म की स्थापना किसने की? गुरु नानक देव आपका बिल्कुल सही आंसर है। और गुरु तेग बहादुर कितने नंबर के आपके गुरु थे? तो नवे, आपका नवे नंबर के थे गुरु तेग बहादुर। तो कभी-कभी ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ लिया जाता है। तो दोस्तों ये थे आज के क्वेश्चन। उम्मीद है आपने सारे ही क्वेश्चनों को बहुत अच्छे ढंग से किया होगा। तो सारे ही क्वेश्चन आपको नोट डाउन करने हैं और कितने क्वेश्चन सही हुए हैं ये भी आपको चेक करना है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।